Good morning dear students, मैं दीपा रावत आज आपके लिए लेके आई हूँ क्लास एट्थ की मैथ्स चैप्टर नाइन बीजीय व्यंजक एवं सर्वसमिकाएँ प्रश्नावली नौ दशमलव चार। बच्चों, आज हम इस प्रश्नावली में गुणा करना सीखेंगे। द्विपदों का द्विपदों के साथ गुणा करना, यानी कि हमारे पास पहले ही दो पद होंगे, फिर दूसरे दो पद होंगे और उनका आपस में हम क्या सीखेंगे, गुणा करना सीखेंगे। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं question number first. Question number first है बच्चों, द्विपदों को गुणा कीजिए। पहला पार्ट है इसमें टू एक्स प्लस फाइव और फोर एक्स माइनस थ्री। तो पहले मैंने क्वेश्चन को लिख लिया कि टू एक्स प्लस फाइव और क्या करना है, उनको गुणा करना है, तो इनके बीच में कौन सा चिन्ह आ जाएगा, गुणा का, गुणा फोर एक्स माइनस थ्री। अब इसमें ये होता है बच्चों, जो इसका पहला पद है इसके पहले पद के साथ गुणा होगा, टू एक्स गुणा गया फोर एक्स, टू एक्स ये मैंने ब्रैकेट लगा रखा है, इसका मतलब ही वही होता है कि गुणा में ये, ठीक है, टू एक्स गुणा फोर एक्स, फिर इसका जो पहला पद होगा इसके दूसरे पद के साथ गुणा होगा, लेकिन आपको चिन्ह का ध्यान रखना है कि बीच में, इनके बीच में कौन सा चिन्ह आ रहा है, टू एक्स और थ्री के बीच में कौन सा चिन्ह आ रहा है, माइनस का, तो हमने यहाँ पे क्या लिख लिया, माइनस टू एक्स फिर ब्रैकेट थ्री, ये गुणा माना जाता है, ठीक है, ब्रैकेट लगाना। फिर अब इसका पहला पद, इसका सॉरी अब इसका दूसरा पद और इसका पहला पद, तो उनके बीच में कौन सा चिन्ह है, प्लस का, तो यहाँ पे आ गया प्लस फाइव गुणा गया फोर एक्स, ठीक। अब इसका ये वाला पद और इसका ये वाला पद, तो इनके बीच में कौन सा चिन्ह आ गया, माइनस का, तो क्या लिख लिया मैंने यहाँ पे, माइनस फाइव इंटू थ्री। तो अब करा इसका गुणा, टू फोर जा एट और एक्स एक्स हो गए तो एक्स की घात दो आ गया, टू थ्री जा सिक्स एक्स, ठीक है, फाइव फोर जा ट्वेंटी, प्लस का है तो फाइव फोर जा ट्वेंटी एक्स आ गया, और फाइव थ्री जा फिफ्टीन, लेकिन आगे माइनस है तो माइनस फिफ्टीन आ गया। उसको सॉल्व करिए, सिंपल सा एक्स एक्स वालों को सॉल्व करिए, एट एक्स स्क्वायर के साथ कोई नंबर और है नहीं तो एट एक्स स्क्वायर ऐसे ही रहेगा। ट्वेंटी एक्स में से सिक्स एक्स गया तो प्लस का फोर्टीन एक्स आ जाएगा और माइनस फिफ्टीन नंबर्स के साथ कोई दूसरा नंबर इसके साथ अब है नहीं तो ये minus fifteen as it is आ जाएगा, ठीक है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। उसी प्रकार मैं सेकंड पार्ट आप करेंगे इसका ट्राई के लिए, और मैं कर रही हूँ आपके लिए इसका third part, two point five L minus zero point five M और two point five L plus zero point five M, ठीक। आगे हमारे पास एक फॉर्मूला भी आएगा इसमें A minus B plus A plus B का, लेकिन अभी मैं फॉर्मूले बेस्ड प्रश्नावली नहीं है, आप इसको चाहें तो फॉर्मूले से भी कर सकते हैं, बहुत इजी पड़ेगा उससे। और आपको अगर फॉर्मूला लर्न नहीं है तो सिंपल जो मल्टीप्लिकेशन का तरीका होता है, तो मैंने क्वेश्चन लिख लिया कि two point five L minus zero point five M और यहाँ पे क्या है, गुणा करना है तो गुणा का चिन्ह बीच में two point five L plus zero point five M. क्या बोला, पहले इसका ये वाला गुणा, इसका पहला पद इसके पहले पद के साथ गुणा होगा, टू पॉइंट फाइव एल गुणा के टू पॉइंट फाइव एल। अब इसका पहला वाला इसके दूसरे पद के साथ गुणा होगा, टू पॉइंट फाइव एल गुणा टू पॉइंट फाइव एल गुणा इसका दूसरा पद के ज़ीरो पॉइंट फाइव एम के साथ ही गुणा हो गया। ये वाला जो है पहले इसके साथ भी गुणा होगा, फिर इसके साथ गुणा होगा। उसी प्रकार ये वाला इसके साथ भी गुणा होगा, ये वाला इसके साथ भी गुणा होगा। अभी इसका ये वाला है तो यहाँ पे माइनस का है तो माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव किसके साथ गुणा हो रहा है? टू पॉइंट फाइव एल के साथ गुणा हो रहा है। फिर अब ये वाला इसके साथ गुणा होगा और चिन्ह कौन सा आने वाला है? माइनस का चिन्ह आने वाला है क्योंकि ये माइनस है यहाँ पर, तो minus zero point five M क्योंकि ये वाला गुणा हो रहा है ना इसके साथ, ये वाला इसके साथ गुणा हो रहा है तो ज़ीरो पॉइंट फाइव एम गुणा के ज़ीरो पॉइंट फाइव एम। तो आप इसको सॉल्व करिए, ये आ जाएगा आपके पास टू पॉइंट फाइव गुणा के टू पॉइंट फाइव, ये आ गया सिक्स पॉइंट टू फाइव। आप इसको रफ कॉपी में गुणा करिएगा, L into L L square हो गया, प्लस टू पॉइंट फाइव को ज़ीरो पॉइंट फाइव एम के साथ गुणा किया तो ये वन पॉइंट फाइव और एल को एम के साथ किया तो एल एम आ गया। उसी प्रकार ये वाला ज़ीरो पॉइंट फाइव को टू पॉइंट फाइव के साथ गुणा किया तो one point two five L M आ गया और माइनस का ये है ज़ीरो पॉइंट फाइव को ज़ीरो पॉइंट फाइव के साथ गुणा किया तो zero point two five M square आ गया, ठीक है। अब आप इसमें देखिए कि कौन कौन से इसमें सॉल्व हो सकते हैं। एक प्लस में है देखो वही चीज़ और वही चीज़ क्या है माइनस में। अगर मैं बोलूँ प्लस का टेन और वही माइनस का टेन तो कैंसिल ना हो जाएंगे, ज़ीरो बना देंगे, तो ये दोनों तो हो गए कैंसिल। बची कौन सी चीज़ रह गई, six point two five L square minus zero point two five M square, ये वाली चीज़ बची रह गई, ठीक है। इसका फोर्थ पार्ट आप खुद करेंगे, मैं करा रही हूँ आपको इसका फिफ्थ पार्ट। फिफ्थ पार्ट में है two P Q plus three Q square और three P Q minus two Q square, ठीक है। इनको गुणा करना है तो इस ये वाला पहले इसके साथ भी गुणा होगा, इसके साथ भी गुणा होगा, फिर ये वाला इसके साथ भी गुणा होगा और ये वाला इसके साथ भी गुणा होगा। तो टू पी क्यू को पहले थ्री पी क्यू के साथ गुणा किया, फिर फिर क्या आएगा, टू पी क्यू किसके साथ गुणा होगा तो minus two minus two Q square के साथ गुणा होगा, तो यहाँ पे माइनस मैंने आगे लिख लिया इसका, ठीक है। फिर प्लस ये थ्री क्यू स्क्वायर किसके साथ गुणा होगा, थ्री पी क्यू के साथ गुणा होगा, फिर ये थ्री क्यू स्क्वायर किसके साथ गुणा होगा, माइनस टू क्यू स्क्वायर के साथ गुणा होगा, तो माइनस मैंने इसका आगे लिख दिया, ठीक है। गुणा करके वैसे माइनस आगे आना ही है तो लिख दिया। तो अब आप इसको करिए सॉल्व, टू थ्री जा six P P P square आ गया, क्यू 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 स्क्वायर आ गया, माइनस टू टू जा फोर, पी है सिंपल है, पी अकेला है, लेकिन क्यू की घात कितनी हो गई, दो और दो घात और एक घात क्यू की घात तीन, प्लस थ्री थ्री जा नाइन, फिर उसी प्रकार ये क्या हो जाएगा, पी अकेला है लेकिन क्यू कितने हो जाएंगे, दो और एक तीन हो जाएंगे। उसी प्रकार माइनस थ्री टू जा six, Q two Q two Q four हो गया। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, six P square Q square और ये पी पी क्यू क्यूब वाला और पी क्यू की पावर तीन वाले ये है ना, तो नौ में ये सेम सेम वाली चीज़ें हैं, बस इनके आगे नंबर अलग हैं, तो नाइन में से फोर के तो फाइव आ जाएगा, फाइव पी पी क्यू की घात तीन और माइनस सिक्स क्यू फोर ये आ गया, ठीक है। इसका सिक्स पार्ट भी लेते हैं हम यहीं पे।
सिक्स पार्ट है इसका कि three upon four A square plus three B square और four A square minus two upon three B square. पहले मैं ये फोर बाहर दे रखा ना, पहले फोर को ही इसके साथ गुणा कर लो। तो मैंने क्वेश्चन को जब लिखा दूसरे बारी में तो ये तो ठीक दे रखा है, सही फॉर्म में पहले से ही है। तो गुणा इसको मैंने क्या कर लिया, फोर ए स्क्वायर आ जाएगा, माइनस फोर टू जा eight upon three B square आ जाएगा, ये अंदर गुणा हो जाएगा ना। अब इसका गुणा करना है तो इसका ये वाला पार्ट पहले इसके साथ गुणा होगा, फिर इसके साथ गुणा होगा, फिर ये वाला इसके साथ होगा, ये वाला इसके साथ होगा। तो वही करेंगे हम, three upon four A square पहले इसके साथ गुणा हो गया ये फोर ए स्क्वायर, फिर माइनस अब ये वाला इसके साथ गुणा होने वाला है, minus three upon four A square गुणा गया eight upon three B square, फिर plus three B square four A square, फिर minus three B square eight upon three B square. ठीक है, ये फोर से फोर कैंसिल आउट हो गया तो थ्री ए की पावर क्या आ जाएगी, ये फोर आ जाएगी। उसी प्रकार ये क्या हो जाएगा, फोर टू या ए, ये थ्री से थ्री तो कैंसिल हो गया था, यहाँ टू बचा है, फोर टू जाए two A square B square plus three four जा twelve A square B square, फिर थ्री से थ्री कैंसिल, एट बी की पावर फोर। तो ये क्या हो जाएगा सॉल्व करके थ्री ए की पावर फोर। अब देखो ए स्क्वायर बी स्क्वायर वाला ये भी ए स्क्वायर बी स्क्वायर वाला ये भी है, ट्वेल्व में से टू गया टेन, तो ten A square B square आ गया माइनस एट बी फोर ये आ गया। ठीक है, अब करेंगे हम इसका क्वेश्चन नंबर टू, गुणनफल ज्ञात कीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये भी सिंपल जैसे गुणा कर रहे हैं वही करना है, five minus two x and three plus two x, इनका आपस में गुणा करना है। पहले मैंने एज इट इज़ लिख लिया, फिर वही बोला कि क्या करना है आपको, ये वाला पहले इसके साथ गुणा होगा, फिर ये वाला इसके साथ गुणा होगा, फिर अगली बार में ये वाला इसके साथ गुणा होगा, ये वाला इसके साथ गुणा होगा। तो फाइव थ्री जा फाइव को थ्री से करा, फिर प्लस फाइव को एक्स से किया, फिर माइनस है ये माइनस टू एक्स को किससे किया, थ्री एक्स से किया, फिर माइनस टू एक्स को किसके साथ किया, एक्स के साथ किया। तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन और फाइव को गुणा गया एक्स किया फाइव एक्स, टू थ्री जा सिक्स और minus two x square, two into x into x x square. तो इसको सॉल्व कर लिया तो क्या आ गया सॉल्व करके फिफ्टीन, छः में से पाँच माइनस छः तो ये माइनस का एक्स आएगा ना, यानी कि छः में से पाँच गया तो एक बचा, वन एक्स बचा, तो वन लिखने की ज़रूरत होती नहीं, एक्स लिखेंगे, लेकिन कौन सा नंबर बड़ा है उसी का चिन्ह आएगा, छः बड़ा है तो माइनस का ही चिन्ह आएगा, छः के आगे माइनस तो माइनस का चिन्ह आ गया, माइनस टू एक्स स्क्वायर। ठीक है, इसके बाद इसका सेकंड पार्ट आप खुद करेंगे और फोर्थ पार्ट भी आप खुद करेंगे। मैं ले रही हूँ इसका थर्ड पार्ट। ये है इसमें A square plus B plus फिर गुणा ए प्लस बी स्क्वायर। पहले क्वेश्चन को एज इट इज लिख लिया, ये वाला इसके साथ गुणा होगा, ये वाला फिर इसके साथ गुणा होगा, ये वाला इसके साथ गुणा होगा, ये वाला इसके साथ गुणा होगा, मैं सबके साथ तो गुणा होता है आपस में। ठीक है, तो क्या करेंगे हम, ए स्क्वायर गुणा गया ए, ए स्क्वायर गुणा गया बी स्क्वायर प्लस बी गुणा गया A plus B into B square. तो ये आ जाएगा आपके पास A cube plus A square B square, ये A B plus B cube. तो ये सॉल्व करके ये आंसर आ गया। अब करेंगे हम इसका question number three. Question number three भी बहुत सिंपल है, लेकिन अब इसमें मैं डायरेक्ट गुणा करूंगी, आपको ये नहीं कहूंगी कि इसके साथ इसके साथ, इस टाइप से लाइन को मतलब मैं सॉल्व करके लिखूंगी डायरेक्ट। ठीक है, क्योंकि हमारी इतनी प्रैक्टिस हो चुकी है कि अब हम डायरेक्ट इसको लिख सकते हैं।
तो अब है हमारे पास क्वेश्चन नंबर थ्री का फ़र्स्ट पार्ट। इसमें है आपके पास सरल कीजिए। सरल कीजिए मीन्स सॉल्व कीजिए, ठीक है, सिंपली सॉल्व करो इसको। X square minus five x plus five plus twenty five. तो पहले मैंने क्वेश्चन एज इट इज़ लिख लिया, अभी वाला इसके साथ गुणा होगा एक्स स्क्वायर गुणा आगे एक्स, एक्स की दो घात, फिर एक्स की एक घात ही होगी, इसके साथ गुणा होगा तो एक्स की घात तीन, फिर एक्स स्क्वायर किसके साथ गुणा हो रहा है, प्लस फाइव के साथ, तो ये फाइव एक्स स्क्वायर आ गया, ठीक है। फिर माइनस फाइव किसके साथ गुणा होगा, एक्स के साथ, तो माइनस फाइव एक्स आ गया। फिर माइनस फाइव किसके साथ गुणा हो गया, प्लस फाइव के साथ आ गया, तो माइनस ट्वेंटी फाइव, फिर ये प्लस का ट्वेंटी फाइव, ये माइनस का ट्वेंटी फाइव और प्लस का ट्वेंटी फाइव है, इन दोनों को आप कैंसिल करिए, तो अब बचा रह गया आपके पास x cube plus five x square minus five, ये क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब करेंगे हम इसका थर्ड पार्ट। इसमें आपके पास t plus s square, s square t square minus s, पहले ये इसके साथ गुणा होगा, पहले ये इसके साथ गुणा होगा कि टी का टी स्क्वायर के साथ टी क्यूब हो जाएगा, फिर ये ये किसके साथ गुणा होगा, माइनस एस के साथ गुणा हो गया तो माइनस एस टी आ गया, फिर प्लस का एस स्क्वायर किसके साथ गुणा होगा, टी स्क्वायर के साथ गुणा होगा तो एस स्क्वायर टी स्क्वायर आ जाएगा, फिर ये एस स्क्वायर किसके साथ गुणा होगा, माइनस एस के साथ होगा तो एस की घात तीन आ जाएगी, ठीक है। तो इसको लिख लो सही ढंग से, t cube minus s cube, आप ये भी, भी इसका आंसर छोड़ सकते थे, पर मैंने इसको ऐसे लिख दिया कि पावरों के ऑर्डर में लिख लिया कि पहले क्यूब क्यूब वाली पावर लिख ली, तीन तीन वाली पावर, फिर दो वाली, फिर सिंपल वाली, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। उसी प्रकार इसका फिफ्थ पार्ट करेंगे। फिफ्थ पार्ट भी सिंपल है कि x plus y, two x plus y plus x plus two y and x minus y. तो पहले इसका गुणा इसके साथ होगा तो ये आ जाएगा टू एक्स स्क्वायर, फिर प्लस ये वाला किसके साथ गुणा हो गया, एक्स वाई के साथ गुणा हो गया तो प्लस का एक्स वाई, फिर ये वाला इसके साथ गुणा हो गया, फिर प्लस का टू एक्स वाई, फिर वाला इसके साथ गुणा हो गया, प्लस का वाई स्क्वायर, फिर प्लस ये वाला इसके साथ गुणा हो गया तो एक्स स्क्वायर, ठीक है, फिर वाला इसके साथ गुणा हो गया तो माइनस का एक्स वाई, फिर वाला इसके साथ गुणा हो गया तो टू एक्स वाई, फिर वाला इसके साथ गुणा हो गया तो ये two minus two y square. तो ये एक्स, ये प्लस का एक्स वाई है, ये माइनस का एक्स वाई, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएँगे। तो बचा क्या रह गया यहाँ पे, टू एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर ढूंढो कितना, एक ही वाला और एक ही वाला, तो ये थ्री एक्स स्क्वायर हो गया, और एक्स वाई वाले ढूंढो टू एक्स वाई और ये टू एक्स वाई, तो टू प्लस प्लस में ना तो दोनों क्या हो जाए मिलके फोर एक्स वाई बना देंगे। और अगला क्या है, ये वाई स्क्वायर वाला ढूंढो, एक ये है और एक ये है, तो y square minus two y square यानी कि टू वाई स्क्वायर में से एक वाई स्क्वायर गया तो बाद में बचा क्या, वाई स्क्वायर बचा, और चिन्ह किसका आएगा, जो बड़ा होता है तो माइनस वाला टू नंबर यहाँ पे बड़ा है तो माइनस का यहाँ पे साइन आ गया, ठीक है।
उसी प्रकार इसका सेवेंथ पार्ट है one point five x minus four y, one point five x plus four y plus three minus four point five x plus twelve y. पहले इसका गुणा इसके साथ करो तो two point two two point two five x square, फिर ये वाला गुणा इसका इसके साथ होगा one point five into four, ये हो जाएगा six point zero x y, फिर क्या हो जाएगा ये वाला इसके साथ गुणा होगा क्योंकि ये भी तो यहाँ पे one point five into three four point five x आ जाएगा। अब ये वाला फिर इसके साथ गुणा हो गया तो ये six minus six x y आ गया, फिर ये वाला इसके साथ गुणा हो गया तो सिक्सटीन वाई स्क्वायर आ गया, ये वाला इसके साथ गुणा हो गया तो ट्वेल्व।